उत्तव प्रदेश का रुक कर लेते हैं जहां पर प्रधानमंत्री मोदी संबोधित कर रहे हैं चुनावीर एलिगो भारत ये दिखा रहा है कि उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है आप मुझे बताईए साथियों भारत जब दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती आर्थीक ताकत बना तो आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ हमारे चंद्रयान ने जब चांद पर तिरंगा फैराया तो आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ भारत में हुए भव्य जी ट्वेंटी सम्मेलन की पूरी दुनिया में वहवाई हुई प्रसंचा हुई आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ कभी कॉंग्रेस सरकारे दुनिया से मदद मांगती थी लेकिन कोरोना के महा संकट में भारत ने पूरी दुनिया में दवाईयां भेजी वैक्सीन भेजिए ये सुनकर आपको गर्व हुआ कर नहीं हुआ दुनिया में कहीं भी युद्ध का संकट आया हम एक एक भारतिय को सुरक्षीत वापिस लाए अफगानिस्तान से गुरु गर्ण साहब के पवित्र स्वरूपों को भी पूरी स्रद्धा से भारत लाए आपको गर्व हुआ कर नहीं हुआ साथ क्यों जब देश मजबूत होता है तो दुनिया उज़की सुनती है आप मुझे पताईए दुनिया में भारत का डंका बज रहा है और नहीं बज रहा है चारों तरब डंका बज रहा है और नहीं बज रहा है दुनिया के हर कोने में डंका बज रहा है कि ने बज रहा है यह कैसे हुआ यह कैसे हुआ यह किसने किया यह कैसे हुआ किस ने किया किस ने किया किस ने किया आपका जवाब गलत है ये मोदी ने नहीं किया ये आपके एक वोट ने किया है ये आपके वोट की ताकत है आपके एक वोट से मजबुत सरकार बनी मिननायक सरकार बनी ससक्त सरकार बनी काम करने वाली सरकार बनी और बीजेपी सरकार ने दुनिया को दिखा दिया कि भारत कीजी से भी कम नहीं है साथियों जम नियत सही होती है होसले बुलंद होते है तो नतीजे भी सही भव्य रेलवे स्टेशन बन रहे हैं कहीं बंदे भारत और अमरत भारत जैसी आधुनिक ट्रेने चल रही हैं पिली भीट भोजीपुरा और पिली भीट से तनकपुर तक रेलवे के ब्राडगेज होने से एक्सप्रेस ट्रेन भी चलने लगी है धनारा गाट पर दो सो पचास करोड़ की लागत से पूल बनाने का काम भी शुरू होने वाला है इससे शारदान नदी के किनारे रह रहे हजारों लोगों को आसानी होगी तो पीले भीट पहुंचे हुए हैं पीमोदी चुनावी सभा को संबोधित कर रहे हैं बीजेपी सरकार के इंद सरकार की हुजनाओं के बारे में जनता को बता रहे हैं